Very very welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। बात करेंगे NTA/UGC NET Exam June 2024 में जो होने वाला, इसी के रिगार्डिंग Paper 1 को लेकर। तो Paper 1 को लेकर बात करेंगे क्योंकि Paper 1 सभी के लिए कंपलसरी होता है। Paper 1 सभी के लिए कंपलसरी होता है, चाहे आपका कोई भी सब्जेक्ट हो, आपको Paper 1 देना ही है। अभी बड़ा चेंज हो रहा है और यूजीसी ने किया है छः सालों के बाद कि पेपर को फिर से ऑफलाइन कर दिया है। तो आप अभी ऑनलाइन एग्ज़ाम देने के अभ्यस्त हैं, तो ऑनलाइन एग्ज़ाम्स में से आप पूरी तरह से ट्रेंड हो चुके हैं, तो आपको उसका पैटर्न भली भांति आता है, किस प्रकार के प्रश्न आते हैं वो आपको पता है। तो हम लोग बात करेंगे कि आखिर ऑफलाइन जब एग्ज़ाम हो रहा था और फिर जो ऑनलाइन इतने एग्ज़ाम हुआ तो क्वेश्चंस इजी किस में रहता है, या दूसरे शब्दों में किसमें क्वेश्चन टफ रहता है। पहला हमारा निष्कर्ष ये रहेगा और इसका रिजल्ट जानेंगे किसका प्रश्न इजी रहता है और किसका प्रश्न डिफिकल्ट रहता है, ऑनलाइन या ऑफलाइन। दूसरा जानेंगे कि ऑफलाइन होने के बाद हमें कितना मार्क्स लाना होगा Paper 1 में सक्सेस होने के लिए। इन दोनों मुद्दों पर बात करेंगे हम लोग। तो चलिए देखते हैं। और मैंने जो क्रैक किया था आपका ऑफलाइन टाइम ही किया था, इसलिए मुझे ऑफलाइन का ज़्यादा अनुभव है। तो ऑफलाइन और अभी आप लोगों को जो मैं टीचिंग आप लोगों के लिए कर रहा हूँ, Paper 1 की क्लासेस लेता हूँ और जो भी अपडेट्स देता हूँ, इससे मुझे ऑनलाइन का ताज़ा अपडेट्स मुझे पता है और ऑफलाइन का तो मैंने क्रैक ही किया। ऑफलाइन टाइम में मैंने जे आर एफ भी निकाला हो या चाहे नेट निकाला हो, दोनों ही मेरा ऑफलाइन से ही है। अभी ऑनलाइन के लिए मैं टीचिंग करता हूँ, ऑनलाइन के लिए आप सभी के बीच जो भी क्लासेस हो पाती है मैं उपलब्ध कराता हूँ। तो बात करेंगे दोनों में कोई अभी का जो मैं क्वेश्चन देख रहा हूँ और पहले का जो क्वेश्चन देखता था, तो दोनों में क्या समानता है और क्या असमानता है, कौन इजी है कौन डिफिकल्ट, इसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं। और जैसा हम लोग अभी ताज़ा ताज़ा जो आप सभी जो अवगत हैं ऑनलाइन को लेकर, अभी हम लोग पहले ऑनलाइन को लेकर बात करेंगे। ऑनलाइन एग्जाम आप दिए हैं, हाल ही में दिए हैं, है ना, पिछले बार दिए हैं। 83 सब्जेक्ट्स Paper 1 के लिए बात करें, 83 सब्जेक्ट्स, 83 सब्जेक्ट्स यानी Paper 1 के कितने प्रश्न बनेंगे, 83, क्योंकि सभी सब्जेक्ट सभी विषयों के लिए, सभी सब्जेक्ट के लिए अलग-अलग प्रश्न पत्र रहता है Paper 1 का। क्योंकि मान लीजिए Paper 1 ऑनलाइन में किसी सब्जेक्ट का अगर 10 तारीख को है, दूसरे सब्जेक्ट का पे अगर एग्जाम 11 को है, तो दोनों का अगर Paper 1 सेम रहेगा तो आप जान रहे हैं ये तो ए, क्या सकते हैं, जैसे कोई चीटिंग हो जाएगा। इसलिए Paper 1 एवरी सब्जेक्ट का डिफरेंट रहता था। और ऑनलाइन एग्जाम आपको पता है एक एक सब्जेक्ट का चार से पाँच शिफ्ट में एग्जाम हुआ है। एक एक सब्जेक्ट का चार से पाँच शिफ्ट में एग्जाम हुआ है। चार से पाँच शिफ्ट में जब एक सब्जेक्ट का एग्जाम हुआ है, इसको हम एवरेज मान लें, एट्टी थ्री सब्जेक्ट है, इसको हम थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं कि थ्री सब शिफ्ट में लगभग हुआ होगा, तो यहाँ लगभग ढाई सौ हो जाता है, यानी ढाई सौ शिफ्ट, ढाई सौ शिफ्ट हो गया टोटल सभी सब्जियों विषयों को मिलाकर। तो ढाई सौ शिफ्ट के लिए अलग अलग पेपर वन बनता था, ढाई सौ शिफ्ट के लिए अलग अलग पेपर वन के क्वेश्चन पेपर का सेट बनता था। और सबसे मज़े की बात है कि आपको पता है सिलेबस का यूनिट कितना है, टेन। अब टेन यूनिट्स में ही ये ढाई सौ प्रश्नों का सेट को बनाना बनाना पड़ता था। तो प्रश्न खोज खोज के निकालना पड़ता था, जहाँ प्रश्न नहीं भी बनता है ना, उसे क्वेश्चन आंसर के रूप में बनाकर उसे सामने लाया जाता था। इससे क्या होता था कि क्वेश्चन का जो लेवल है ना, वो काफ़ी हाई हो जाता था। हालांकि ये हर दिन के लिए नहीं होता था, हर शिफ्ट के लिए नहीं होता था। शुरू शुरू में जब प्रश्न एग्जाम जिन विषयों का हो जाता था, वहाँ तो पेपर वन ईजी रहता था, क्योंकि प्रश्न जो ट्रेडिशनल है या जो दिख रहा आम बिल्कुल नीट एंड क्लीन प्रश्न है तो वो पूछ लिया जाता था। लेकिन जैसे जैसे शिफ्ट बढ़ता था आगे, तो होता था कि जो सिलेबस है सिलेबस पूरा कवर हो जाता था। अब प्रश्न कहाँ से पूछा जाएगा इसको लेकर बड़ा ही दिक्कत होता था। तो इस सिचुएशन में क्या होता है कि प्रश्न बनाया जाता है, है ना, सिलेबस को ध्यान में रखकर प्रश्न को बना दिया जाता है। कह सकते हैं डायरेक्ट प्रश्न आपको नहीं मिलेगा, ये प्रश्न बनाया हुआ प्रश्न था, है ना, मॉडरेट किया हुआ प्रश्न रहता है। तो इस प्रकार के प्रश्नों को सॉल्व करना बहुत मुश्किल रहता था, यानी हाई लेवल के भी प्रश्न रहते थे। और लास्ट शिफ्ट में जिसका एग्जाम है, अंतिम कह सकते हैं दस विषयों का, उसका तो बहुत स्थिति खराब रहता था पेपर वन में। लेकिन अब पेपर ऑफलाइन हो रहा है, यानी एग्जाम जो होगा एक ही दिन में होगा। तो पेपर वन का जो क्वेश्चन किसी एक स्टूडेंट का आएगा, वही क्वेश्चन सभी विषय के स्टूडेंट्स के लिए आएगा। ऑफलाइन में क्या होगा, अब सबके लिए सेम क्वेश्चन रहेगा, एक ही क्वेश्चन का सेट रहेगा। यहाँ जबकि उसको ढाई सौ सेट बनाना पड़ता था, अभी कितना सेट बनाना पड़ेगा, अभी उसको सिर्फ और सिर्फ एक सेट बनाना पड़ेगा पचास प्रश्नों का। पचास प्रश्नों का सिर्फ एक सेट बनाना है, यही सेट से एग्जाम लेना है। यानी कहाँ ढाई सौ सेट बनाना था उसे, और यहाँ पर सिर्फ पचास प्रश्न बनाना है। और ढाई सौ में क्या, आप उसको पचास से मल्टीप्लाई कीजिए, ढाई सौ शिफ्ट को पचास से मल्टीप्लाई कीजिए तो आपका कितना हो जाता है प्रश्न। इसको अगर पचास से मल्टीप्लाई करेंगे ढाई सौ को पचास से, तो कितना हो जाएगा आपका, एक वन टू फाइव One two five double zero, यानी twelve thousand five hundred, twelve thousand five hundred questions निकालना पड़ता था। किससे? यही टेन यूनिट जो सिलेबस का है उससे इतना सारा प्रश्न को निकालना पड़ता था, तब वो ढाई सौ सेट प्रश्नों का बनता है। लेकिन यहाँ ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड की जगह सिर्फ और सिर्फ पचास प्रश्नों को निकालना है। तो समझना, पचास प्रश्नों को जो निकाला जाएगा उसका लेवल तो स्टैंडर्ड रहेगा, है ना। कोई भी ऐसा प्रश्न नहीं रहेगा जो कि विवादित हो, क्योंकि यहाँ चुनने की बहुत आज़ादी मिल जाएगी। सिर्फ पचास प्रश्नों को ही तो निकालना है। तो यहाँ पे प्रश्नों को बनाना आसान रह जाएगा आयोग के लिए, और प्रश्नों का स्टैंडर्ड को अपने अनुसार वो रख सकेंगे। और प्रश्नों का स्टैंडर्ड जो रहता है ना, ना बहुत ईजी रहता है ना बहुत हार्ड रहता है। यहाँ पे मीडियम पचास प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें कुछ प्रश्न आपको ट्रेडिशनल भी रहेंगे। और यहाँ सबसे बड़ी बात, अगर आप प्रीवियस ईयर को सॉल्व किए हुए हैं, विशेषकर ऑनलाइन आने के बाद, ऑनलाइन आने के बाद जो पेपर वन के एग्जाम्स हुए हैं, इसके प्रीवियस ईयर प्रश्न अगर आपके पास है, इसे सॉल्व कर लेते हैं, मतलब दो हज़ार अठारह से लेकर दो हज़ार चौबीस तक, तो आपसे एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा, क्योंकि जितने प्रश्न बन सकते थे ना इस सिलेबस में, उतने प्रश्न यहाँ पर पूछ लिए गए हैं। अगर आप छः सालों का प्रीवियस ईयर सॉल्व कर लेते हैं तो फिर मैं गारंटी लेता हूँ आपको पेपर पढ़ने, जो सिलेबस पढ़ने का भी जरूरत नहीं है। आप ये जो छः साल प्रीवियस ईयर का प्रश्न को कर लेते हैं ऑनलाइन आने के बाद, इस क्वेश्चन आंसर को कर लेते हैं, तो आपको कोई नहीं रोक सकता जेआरएफ आने से, और आपका फोर्टी प्लस प्रश्न सही होगा अगर सिर्फ आप प्रीवियस ईयर करके जाते हैं ऑनलाइन एग्जाम्स होने के बाद। क्योंकि मैंने बताया कि एक शिफ्ट मैंने एक जो नेट का एग्जाम होता है उसमें बारह हज़ार पाँच सौ प्रश्न बताया, तो इस साल में दो होता है, माने एक साल में पच्चीस हज़ार, छः साल में समझ रहे कितना हो गया आपका वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, डेढ़ लाख प्रश्नों का संग्रह आपके पास तैयार हो जाएगा। तो डेढ़ लाख प्रश्न का जो संग्रह तैयार हो जाएगा, तो ये आप सोच सकते हैं कि इससे बाहर प्रश्न आ सकता है क्या नहीं। इतना भी आपको तैयार नहीं कर नहीं कर पाइएगा, संभव भी नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आप प्रीवियस ईयर को जितना ज़्यादा सॉल्व करेंगे आपको उतना ज़्यादा बेनिफिट होगा। रहा सवाल अब कौन इजी रहेगा, तो जैसा मैंने निष्कर्ष बताया कि इजी आपका, हालांकि ये भी ऑफलाइन जो है इजी तो नहीं रहेगा, लेकिन ऑनलाइन में जैसे किसी किसी दिन किसी को कर सकते हैं हार्ड क्वेश्चन मिल जाता है किसी सब्जेक्ट के लिए, तो वो यहाँ पे नहीं है कि सबके लिए समानता रहेगा। पहला सबके लिए समानता रहेगा, इक्वल क्वेश्चन रहेगा। दूसरा क्वेश्चन देखा जाए जिस प्रकार नीट एंड क्लीन प्रश्न पूछे जाएंगे, ज़्यादा यहाँ पर उसको टिपिकल नहीं बनाया जाएगा, क्योंकि प्रश्नों को चुनने की बहुत आज़ादी रहेगी अभी फिलहाल आयोग के पास, तो प्रश्न इजी रहेगा। जहाँ तक आ, मेरा ओपिनियन है, प्रश्न पहले से आपको इजी मिलेंगे पहले से, लेकिन हाँ सभी प्रश्न 50 के 50 इजी नहीं मिलेंगे आपको। लगभग 30 प्रश्नों के आसपास आपको इजी मिलने वाला है। 10 जो क्वेश्चन रहेगा वो कुछ मीडियम लेवल के रहेंगे और जो लास्ट 10 क्वेश्चन है वो आपका उसका लेवल हाई रहेगा। तो फिलहाल यही जान लीजिए कि ऑन ऑफलाइन जो एग्ज़ाम होगा ऑनलाइन से बेटर क्वेश्चन रहेगा। कितना मार्क्स लाना होगा, तो देखिए देखिए मार्क्स कितना लाना है ये डिपेंड करता है क्वेश्चंस पे। जैसे कि आपको पता है कि रिजल्ट कितने का देता है, 6% का रिजल्ट सिर्फ 6% लोगों का आता है। अगर 1000 स्टूडेंट्स मान लीजिए किसी सब्जेक्ट में, मान लीजिए कि मैथ्स में अपीयर हुए, तो रिजल्ट कितने लोगों का दिया जाएगा, सिर्फ 60 लोगों का। 60 लोगों का ही रिजल्ट आएगा। अब ये 60 लोगों का जो रिजल्ट आएगा तो अलग-अलग विषयों का ऐसे ही संख्या बढ़ेगा और आपका अलग-अलग विषयों का कह सकते हैं कटअप भी अलग रहेगा। लेकिन अगर Paper 1 की बात करें तो Paper 1 की जो बात करें तो जो आपके लिए सिचुएशन बन रहा है कि कितना मार्क्स लाना होगा, तो बताते चले कि Paper 1 में पहले की तरह ही मैं जब पहले भी कहता हूँ, अगर आपका 35 प्लस स्कोर बन रहा, मतलब 35 प्लस प्रश्नों को अगर आप सही कर रहे हैं तो आपके जेआरएफ के चांसेस हैं। आपके चांसेस क्या है, जेआरएफ के। अगर आप 30 प्लस कर रहे हैं, मैं ऑफलाइन की बात कर रहा हूँ, 30 प्लस कर रहे हैं तो आपका सिंपल नेट का चांसेस है। अगर आप बिलो 30 करते हैं तो फिर आपके चांसेस किसी में भी नहीं है, आप चले जाएं कहाँ पे, बिलो 30 वाले पीएचडी में। इधर आप एलिजिबल नहीं होंगे, सिर्फ आप पीएचडी स्कोर के लिए आपका नेट काम आएगा। तो बस इसी टारगेट के साथ आपको करना कि हमें 35 प्लस प्रश्नों को सही करना है। तो ये था साथियों Paper 1 के लिए स्ट्रेटजी। Paper 1 में क्या अभी आप सभी के सामने सिचुएशन आने वाला है और किस प्रकार आप एग्जाम्स को हैंडल करेंगे, कितना नंबर ला के आप सेफ रहेंगे, इन सभी मुद्दों के बारे में हमने बात किया। तो ये था इंपॉर्टेंट अपडेट्स। मिलते हैं नई वीडियो में। Thank you, thank you very very much for watching this video and connecting with Exam Fighter No 1। साथियों अगर चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ऑल बटन को क्लिक करें। Thank you, thank you very very much for watching this video and connecting with Exam Fighter No 1।